आप देख रहे हैं अदब जिन्दगी यूट्यूब चैनल वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में लगे घंटी के बटन को दबाना ना भूले ताकि आपको नई आने वाले वीडियो मौसूल होती रहें कुछ अनौन मौती मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मरतबा चाहे कि दाना ए खाक में मिलकर गुलो गुलजार बनता है मां से महब्बत करो क्योंकि मां के परिशानी देख कर अल्लह ने सफा मर्वा को हच्चका रुपन बना दिया अच्छी किताबें और सच्चे दिल हर पिसी की समझ में नहीं आते अंधेरे से अंधेरे को खत्म नहीं किया जा सकता सिर्फ रौशनी ही अंधेरे को खत्म कर सकती है ठीक इसी तरह नफरत से नफरत को खतम नहीं किया जा सकता सिर्फ प्यार भी नफरत को खतम कर सकता है हर बात को नफासत के साथ समझना और कहना सीखो इल्म भी आजाएगा और इखलागा बहुत से लोग और जदा हो जाएंगी अगर वो आई में अपने चहरे के साथ साथ अपना किरदार भी देख पाएंगा सवाल जहर का नहीं था वो तुम्हें पी गया तक्रीफ लोगों को तब ही जब में जी गया पैसा इनसान को उपर ले जा सकता है लेकिन इनसान पैसा उपर नहीं ले जा सकता इतनी जल्दी दुन्या के कोई चीज़ नहीं बदलती इतनी जल्दी इनसान के नियात और नजरे बदलती है ये कुद्रत का कानून है कि जो इनसान किसी को इस्तमाल करके और इसे दुपा दे कर अपने खुशियां हासिल करका है वो कभी न कभी ये खुद इस से भी ज्यादा दूसरों के हाटों इस्तमाल होकर जिन्दी में दुप सेता है इनसान भी टेस्ता है जहर डाल के लवजों है जब कोई दोस्त तुम्हे अपना राज बताए तो ये समझ लेना कि वो अपनी इस्त तुम्हें अमानत देता है इसमें कभी ख्यानत मत करना जिन्दगी तस्वीर भी है और हकीकत भी फर्क है तो रंगों का मन चाहे रंगों से बने तो तस्वीर और अंजाने रंगों से बने तो तकदीर हर इनसान अपने जबान के पीछे छुपा हुआ है अगर उसे समझना है तो उसे बोलने दो रिश्ते कभी कुदरती मौत नहीं मरते हैं उनको हमेशा इनसानी कतल करता है कभी नफरत से कभी नजरन्दाजी से और कभी गलत फैमी से वक्त सिखा देता है इनसान को जीने का हुनर फिर क्या नसीब क्या मुकदर और क्या हाथ की लखी रहे किसी को मुआफ करके अच्छा जरूर बनो मगर उस पे दोबारा इतबार करके बेवकुफ हर गिसमत बनो इनसान की रूख की असल कैफियत गम है खुशी एक आरजी शे है हमारा हर दिन एक सबक लेकर आता है और हर शाम एक तजर्बा देकर ढलती है कुछ बातों में वजाहत बहुत जरूरी होती है वरना चुप का जहर हमेशा के लिए कुछ रिष्टों को अपाहिच बना देता है बड़ा खजब का नजारा है इस अजीव सी दुनिया का लोग सब कुछ बटोरने में लगे हैं खाली हाथ चाने के लिए फितरत का तकाज़ा है के इनसान जन्नत भी चाता है और मरना भी नहीं चाता कुछ लोग जिन्दगी में आके कुछ लोग जिन्दगी से जाके हमारी जिन्दगी को बहतर बना देते हैं सच बोलने से इनसान को जहनी परेशानियों से निजात मिलती है और इसका दिल हलका हो जाता है मौफ़ी मागने के लिए भी जर्फ होना चाहिए कमजर्फ लोग कभी मौफ़ी नहीं मांगते है हसद एक सहर है जिसे इनसान खुद पीता है और तवक्ता दूसरे के मरने की करता है वीडियो पसंदाने की सूरत में शेयर जरू कीजे और चैनल को सब्क्राइब करना ना भूले ले शुक्रिया